अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं सब लोग? बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। तो FastAPI के अंदर आज हम देखेंगे डिफरेंट पोर्ट्स के ऊपर आप अपनी ऐप्स को कैसे रन कर सकते हैं। और ये इस वजह से ज़रूरी होता है जब आप एक ही सिस्टम के अंदर मल्टीपल ऐप्स को रन करना चाहें तो आपको बार बार अपनी ऐप को क्लोज़ करके दोबारा से चलाना नहीं पड़ता, बल्कि आप डिफरेंट ऐप्स को डिफरेंट पोर्ट्स के ऊपर चला सकते हैं। यानी कि एक सिस्टम के ऊपर आप डिफरेंट पोर्ट्स रन कर सकते हैं और वो छोटे छोटे थोड़े थोड़े रिसोर्सेज उनको डेडिकेट हो जाते हैं। इसी तरीके से जब आप डिप्लॉय कर रहे होते हैं अपनी ऐप को, जैसे मैंने पिछले लेक्चर्स के अंदर आपको बताया था कि अमेजॉन मशीन लर्निंग की जो ऐप है अमेजॉन वेब सर्विसेज के ऊपर आप कैसे डिप्लॉय कर सकते हैं, तो वहाँ पर आप डिफरेंट पोर्ट्स को यूज़ करते हैं। और वो पोर्ट्स क्या होती हैं, एक ही सिस्टम जो क्लाउड कंप्यूटर होता है उसके ऊपर आप मल्टीपल ऐप्स को स्टोर कर सकते हैं। Let's jump into it. मैं आपको दिखाता हूँ। यहाँ पे एक फोल्डर बनाता हूँ मैं, दस नंबर फोल्डर है कि इसको मैं लिख देता हूँ से फॉर एग्जांपल पोर्ट्स। पोर्ट्स के ऊपर यहाँ पे मैं कोई भी एक ऐप बनाता हूँ, बल्कि मैं पीछे वाली ऐप ही उठा लेता हूँ ताकि हमारे लिए ईजी हो जाए। तो मैं दस नंबर के अंदर इस ऐप को पेस्ट कर देता हूँ। अब ये हमारी एक ऐप है जो हमने पहले भी बनाई थी। जैसे मैं इसको रन करना चाहूँ, मुझे यहाँ पे यूविकॉन मेन ऐप डॉट ये वाली चीज़ लिखनी पड़ती है, इसको मुझे रन करना पड़ता है। एंड you will see कि जैसे मैं रन करता हूँ तो यहाँ पे मेरे पास एक लिंक आता है। This link this link is a kind of local host और फिर port number हमारे पास होती है। ये लोकल होस्ट है one two seven point zero point zero point one और फिर आगे एट थाउजेंड हमारी जो है वो लोकल जो है हमारी पोर्ट है। मैं इसको क्लिक करता हूँ तो आप देखेंगे जब भी हमारी ऐप ओपन होती है तो ये एट थाउजेंड पोर्ट के ऊपर होती है। What if ये वाली एक एट थाउजेंड के ऊपर और मुझे एक और ऐप को रन करना है which should be on nine thousand या समथिंग लाइक that, तो मुझे इन पोर्ट्स को स्पेसिफाई करना पड़ेगा। उस वो कैसे कर सकते हैं, सेम काम है, हमने क्या करना है, यहाँ पे नीचे आना है और यहाँ पे करनी है अपनी पोर्ट्स को स्पेसिफाई। मैं इसको थोड़ा सा जूम आउट कर लेता हूँ just to show you, specify the ports. अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, हम सिंपली एक छोटा सा काम करेंगे to run the application, to run the app on port eight thousand, बल्कि इसको मैं इसको फाइव थाउजेंड बोल देता हूँ, ठीक है। हम क्या करेंगे बेसिकली, हम यहाँ पे सिंपली लिखेंगे if underscore underscore name main, ये हमारे पास इसकी मेन की जो हमारे पास ऐप है उसके अंदर इंपोर्ट करेंगे हम यूविकॉन को। फिर हम यूविकॉन डॉट रन यहीं पे लिखेंगे जो हम नीचे लिख रहे थे। मैं इसको कंट्रोल सी करता हूँ, आपको दिखाता हूँ। ये जो ऐप थी ना यूविकॉन की मेन और ऐप के अंदर, इसी को हम यहाँ पे लिखेंगे यूविकॉन डॉट रन ऐप और यहाँ पे हम होस्ट बताएंगे one two seven point zero point zero point one and then हम पोर्ट बता देंगे। तो जब ये हम पोर्ट और होस्ट बताएंगे, मैं इसको कंट्रोल एस करता हूँ, now you will see कि जैसे ही मैं यहाँ से ये वाली चीज़ को रन करता हूँ एंटर दबा के, you will see कि हमारे पास जो यूविकॉन रन करेगा वो बेसिकली डिफरेंट पोर्ट्स के ऊपर आएगा। Let's see, अभी भी ये एट थाउजेंड के ऊपर क्यों है? It shouldn't be at eight thousand.
5000, not like that. Let's see, close करता हूँ, uv con run main dot py करते हैं। हाँ, लेट्स सी इसके अंदर क्या प्रॉब्लम हो सकती है। ये पोर्ट क्यों नहीं चल रही? क्या मेरे पास पहले ही कोई इशू चल रहा है? I don't know. चलें इसको दोबारा से मैं रन करता हूँ और यहाँ पे running on port, started reload processing, script हमारा ठीक है, there is something wrong, let me find it out. I see, now I got it. तो एक तो ये चीज़ है। सेकंड आप क्या करेंगे, मैं यहाँ पे डैश डैश पोर्ट करके 5000 लिखता हूँ। Now it's running on 5000, yes. So आप यहाँ पे सेपरेटली उसे दे सकते हैं, राइट? जो पोर्ट का वहाँ पे हमारे पास इशू होता है। तो ये मैंने 5000 दिया and now it's working fine. इसको क्लोज करता हूँ। तो आपने सिर्फ डैश डैश पोर्ट का यहाँ पे फ्लैग चलाना है and it will work on that flag. मैं यहाँ पे इसको 8500 पे चलाता हूँ तो ये पोर्ट हो जाएगी हमारी 8500 और ये इसी के ऊपर 8500 के ऊपर चल गया। ठीक हो गया। अगर मैं इसको कमेंट आउट करता हूँ, let's see if there is something happening. कुछ भी नहीं हुआ। इसको रिफ़्रेश करते हैं, everything is working fine. Slash यहाँ पे हम पाथ पैरामीटर लगा के देखते हैं। सो पॉपुलेशन के हम रन करके देखते हैं कि पॉपुलेशन का प्लॉट यहाँ पे कैसा बनता है। Everything is running fine. तो आप सिर्फ क्या करेंगे, डैश डैश पोर्ट की कमांड वहाँ पे रन कर देंगे and then it will be running fine. I don't know what's going on here because usually आप पोर्ट को इस तरीके से भी मेंशन कर सकते हैं, but it's fine, we will see that. और फिर इसको हम चेक करते हैं कि किस तरीके से ये काम कर रहा है। मैं एक और तरीका अपना के देख लेता हूँ, जस्ट गिविंग अनदर ट्राई, क्योंकि डीबगिंग करना भी हमारी जॉब में शामिल है एक किस्म का। तो हम यहाँ से इसको कंट्रोल सी करके बंद करते हैं, python माइनस एम, यहाँ पे मैं इसको मेन डॉट पाई को अगर रन करूँ, it's not working. Okay, python main dot py, Yes, now it's working. So हमने python main dot py run करनी थी, इस वजह से ये मेरे पास आ रहा था। तो इसका मतलब ये है कि जब भी हम कोई भी चीज़ python की चलाएंगे, एट द एंड मेन जो फाइल है वो बेसिकली इस तरीके से uvcon dot run automatically चल पड़ेगा और यहाँ पे ये भी चीज़ आ जाएगी और यहाँ पे reload is equal to true अगर हम करेंगे तो वो भी चल रही होगी चीज़। That's a good thing. यहाँ तक के लिए आपको समझ आ गई होगी। दो तरीकों से हम पोर्ट्स को मेंशन कर सकते हैं। एक तरीका क्या है, ऐप के अंदर ही पोर्ट्स को मेंशन कर दिया जाए। दूसरा तरीका यह है कि ऐप को रन करते वक्त आप पोर्ट को मेंशन कर दें। यहाँ तक के लिए समझ आ गया है तो like share subscribe this channel and the video, और अपना ख्याल ज़रूर रखें क्योंकि नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको बहुत कुछ बताने वाला हूँ। समझे नहीं समझे कोई मसला नहीं है, मैं समझा दूंगा। See you in the next one.